हाई गाइस मेरा नाम है दुशार और आज गाइस में आपको बताने वालूँ कि आप एक यूनीक हिंदी आर्टिकल को जनरेट कैसे कर सकते हैं गाइस मैंने इससे पहले की यूनीक आर्टिकल पर भेज़ड़े एक वीडियो होनाई थी कि आप अगर मेरी चैनल पर नए हो तो दीचे दिएगा सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके मेरी चैनल को सब्सक्राइब करें और प्रेस कर दें ताकि आने वाली सारी अच्छी वीडियो के नोटिफिकेशन आपको आसानी से मिलते रहें तो गैस अब चलते हैं परी लैप्टॉप की स्क्रीन पर जोहां मैं आपको बताऊँगा कि आप एक हिंदी यूनीक आटिकल को कैसे जनरेट कर सकते हैं अब गैस सबसे विल आपको यूट्यूब पे आना है और यूट्यूब के सर्च बार में सर्च करना है जो भी आपका टॉपिक है यानि जिस भी टॉपिक पे आपको आर्टिकल चाहिए तो गैस फॉर एक्जांपल मैं ले लेता हूँ वाट इस ऐसी हो अब गैस सर्च करने के बाद आपको इस बात का ध्यान रखना है कि आप जिस भी वीडियो को चूज कर रहे हैं वो हिंदी लेंगुज में हो ताकि आपको जो आर्टिकल मिले वो हिंदी में मिले तो गैस फॉर एक्जांपल मैं फर्स्ट ओली वीडियो ले लेता हूँ और इसका गैस में लिंक एडर्स कॉपी कर लेता हूँ लिंक एडर्स कॉपी करने के बाद आपको गूगल पे आना है और सर्च करना है यूट्यूब वीडियो टो अदियो कनवर्टर और गैस सर्च करते ही आपको फ़र्स ओली वेबसाइट पे क्लिक करना है itmp3.cc एंडेन गैस आपको यहाँ पे उस लिंक एडर्स को पेष्ट करना है जो आपने यूट्यूब से कॉपी करा था एंडेन गैस आपको यहाँ पे mp3 पे क्लिक करना है and convert पे click करना है and then guys आपको download पे click करना है आप guys पेरी file download हो चुकी है हमने पहले इसको YouTube वीडियो से audio में convert कर लिया है आप guys आपको इस site पे आजाना है vocalmatic.com guys इस site का मैं लिंक description में दे दूँगा आप हहाँ से click करके site पर direct आ सकते हैं and then guys यहाँ पे आते ही आपको get started for free पे click करना है and then guys आप चाहिते हैं आपको किसी भी तरीके से signing कर सकते हैं LinkedIn के through भी कर सकते हैं Google के through भी कर सकते हैं तो guys आपको मैं Google के through करके दिखा तो अब guys आपको यहाँ पे आते है click करना है yes I am अब गैस यहाँ पर आते हैं आपको इंडस्ट्री चूज़ करना है कौनजी इंडस्ट्री है वो तो गैस for example मैं चूज़ कर लेता हूँ डिजिटल मार्केटिंग अब गैस यहाँ पर आपसे आपके करन्सी पूछेगा तो गैस आपको यहाँ पर INR डाल देना है अब गैस यहाँ पर क्लिक करना है उसके बाद गैस यहाँ लिखा है refer your friends and colleagues to vocalmatic तो गैस यहाँ पर मैं I'll do it later पर क्लिक कर दूँगा अब गैस यहाँ पर क्लिक कर दूँगा create your first transcription पर अब गैस यहाँ यहाँ पर dashboard है यहाँ पर हमें step 1 दे रखा है तो गैस हमें इसे default रहने देना है इन देट गैस हमें step 2 में अपनी file को upload करना है जो भी हमने audio file बनाई दी वहाँ पर गैस यह 11 MB किये तो यह upload होने भी थोड़ा time लगाईगी अब guys step 3 में हमें language को चूज करना है जिस भी language में हम अपना article चाहते है तो guys हम अपना article हिंदी में चाहते है तो हम हिंदी को चूज करेंगे इन देन गैस बाकी चीजों को आपको by default रहने देना है यहाँ पर दिया गया step 4 में select transcript format तो आपको default formatting रहने देना है आपकी file यहाँ पर upload हो चुकी है तो guys आप इसको यहाँ पर submit करेंगे अब guys इसकी थोड़ी एक limitation है कि आप इसको एक दिन में सिर्फ 30 मिनट पर use कर सकते हैं तो guys आप चाहें तो different different mail id से sign up करके आप चाहें तो इसको use कर सकते हैं अब guys यहाँ पर लिखा है current minutes 30 minutes used 9 मतलब हमने 30 minutes में से 9 minutes use कर लिए है तो guys आप 21 minutes बचे हैं तो guys अब हम click करेंगे confirmance submit पर अब guys यहाँ पर click करना है go to my transcription पर अब guys जैसा कि आप देख सकते हैं कि आप इस status pending लिखा हुआ रहा है अब guys उस page को refresh करना है यहाँ उपर से अब guys जैसे आप refresh करेंगे तो यहाँ status pending से complete पर आ जाएगा अब guys आपको यहाँ पर click करना है name what is SEO search engine पर अब guys जैसा कि आप देख सकते हैं इसने हमारी पूरी audio को transcribe कर दिया है अब guys YouTube की वीडियो में शुरुआत में और guys last में लोग generally बोलते हैं कि हमारी channel को subscribe करें तो guys वो भी generally यहाँ पर लिखा हुआ आ जाता है तो guys वो आपको edit करना पड़ेगा अब guys जैसे यहाँ पर यह time लिखा हुआ आया है तो आपको यहाँ से इसकी editing करनी पड़ेगी और guys अगर आपके पाफ कोई extra information है इसी topic से related तो आप चाहें तो इसमें add भी कर सकते हैं अब guys उसके बाद हम dupli checker पर आ जाएंगे और इसका plagiarism check करेंगे अब guys क्योंकि हमारा article 1700 करीब word का है तो guys यहाँ पर minimum जो word limit है guys वो 1000 है तो guys हम इसको आदा आदा करके check करेंगे तो guys पहले मैं इसको यहाँ से आदा आज copy कर लूँगा and then guys मैं copy करके इसको यहाँ पर plagiarism checker में paste कर दूँगा अब guys यहाँ पर हम check plagiarism पर क्लिक करेंगे अब guys जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पर ही 100% unique आ रहा है guys बाकी का भी आप चेक करेंगे तो आपको 100% unique ही मिलेगा आप चाहें तो guys इसमें अच्छी सी editing करके इस article को और भी अच्छा बना सकते हैं thank you guys for watching guys अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी हो तो please इस अपने friends के साथ share करें and guys अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक subscribe नहीं किया हो तो guys दीचे देगा subscribe बटन पर क्लिक करके मेरे चैनल को subscribe करें and guys bell icon को भी दबा ले ताकि आने वाली सारी अच्छी अच्छी वीडियो के नोटिफिकेशन आपको आसान से मिलते रहें